हम लोग हमेसा सोचते हैं अपने लाइफ के रिकार्डिंग की पढ़ाई लिखाई कर लो सब कुछ मिल जाएगा दोस्त 99 परसेंट तो ऐसा बिलकुल भी नहीं होता है एक परसेंट ऐसा होता है मैं एजुकेशन को गलत नहीं बोल ला हूँ यह स्टेप बाई स्टेप चीजों को करूंगा आप थोड़ा कंटिनीव करो सही तरीके से आप समझ पाओगे मैं क्या किलियर करना चाहता हूं और क्या आपको बताना चाहता हूं नमस्कार दोस्त मैं रुपेश सर्मा मोटिवेशनल इस्विकर लाइफ को बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि लाइफ के रिकार्डिंग पढ़ाई लिखाई कर लो आपका लाइफ अच्छा हो जाएगा आप लाइफ का सक्सेस्पूल बना लोगे आप लाइफ में जो भी पाना चाहते हो हर एक चीज मिल जाएगा लेकिन दोस्ते एक चीज थोरा समझना एजुकेशन इस दकी नौटे मास्टर की फिर से रिपीट करनता हूं एजुकेशन इस दकी नौटे मास्टर की आप जानते हो एजुकेशन आपके लाइफ के रिकार्डेंग एक कुणजी है और इससे ज्यादा और कुछ नहीं अगर आपको ऐसा लगता है कि एजुकेशन से हर चीज मिलता है तो एक परसेंट ऐसा ह पिल्कुल भी नहीं होता है एक परसेंट में वही बंदे आते हैं जो इंडिया के टॉप कॉलेज और टॉप इंवर्सिटी में पढ़ाई करते हैं जिनको एजुकेशन लेने से पढ़ाई करने से हर एक चीज मिल जाता है मैं इसलिए इसको किलियर कर रहा हूं कि आप पास में ्डॉन का चाभी है ऐसे समझो एक बहुत बड़ा बंगला वंगले में टूर्णो के पहुच जाते हो और उस्व हम सबीसे मेंधला लॉक है filos ह् चाभी तो आप उस मजा लोगे दो या तो नीचे सोना पड़ेगा नहीं तो किदर कोने में जाके सोना पड़ेगा नहीं तो पूरी रात उस बंगले में बटकना पड़ेगा इसके अलावा और तो आप कुछ नहीं कर पाओगे वैसे ही दोस्त अपने life के regarding होता है समझना थोड़ा ध्यान से समझ पाओगे अपने life में भी वैसे ही हर एक चीज़ का अलग-अलग पाट है education को मैं इसलिए clear कर रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे बंदे को ऐसा लगता है education से अपना life success हो जाता है लेकिन दोस्त ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता education proper आपको एक फिल्ड में ले जाके कुछ करवा सकता है इसके अलवा और कुछ नहीं होता है education से आप एक proper फिल्ड में जा सकते हो लेकिन अगर ऐसा सोचते हो कि life में successful हो जाओगा तो 99% तो कोई चांस नहीं है और एक परसेंट में तो अगर आ जाते हो तब तो बहुत अच्छी बात है लेकिन आओगे नहीं बहुत ही rare case होता है जो एक परसेंट में आता है जैसे कि अभी समझा दोस्त बंगले के बाड़े में वैसे ही बंगले में बहुत सारा room है हर एक बंगले के room का अलग अलग चावी है वैसे ही दोस्त अपने life के recording अपने life में बहुत सारा part है education है, career है, relation है, family है हर एक चीज अलग अलग part में बटा हुआ है आपको हर एक चीज का चाभी आपके पास होना चाहिए, तब ही आप अपने life के लिकाड़े, success करें, जो भी आप पाना चाहते हो, वही आपको मिलता है, अगर आपको proper हर एक चीज के चाभी आपके पास नहीं है, तो आप उस life का कोई मतलब ही नहीं रहता दोस्त, इसलिए दो करता है, तो दोस्त, सर्वाइव करने की बात हुई, अगर सर्वाइव करने की बात करों, तो इस धर्ती पे हर एक जानोवर, जीव, जन, तो सब तो सर्वाइव कर रहा है न, लेकिन हम लोग इस धर्ती के सबसे समझदार पराने, और सबसे intelligence आदमी है, जो हम लोग को इन सर्वाइव भी करते हैं, एक परसेंट ऐसे रेयर बंदे होते हैं, जो अपने लाइफ में, हर ख्वाइज, हर सपना अपना पूरा करते हैं, लेकिन 99 परसेंट लोग हमेशा वैसे ही जीते हैं, जैसे सब जीते आ रहे हैं, इसलिए दोस्त, इस चीज को समझना most important है, जानते फिल्ड में काम कर रहे हैं, परोपर उस फिल्ड का knowledge आपके पास होना most important है, अपने लाइफ में हमेशा एक चीज याद रखना, knowledge is the master की, हमेशा इस चीज को ध्यान में रखना दोस्त, knowledge is the master की, ज्यान एक ऐसा कुंजी है, जो आपको इस दुनिया के हर एक फिल्ड में success बना सीखना चाहते हो, तो परोपर अगर आप education लेने के लिए जाओगे, तो दो साल का ITA का course होता है, मैं simple सा simple course बता रहा हूँ, दो साल का ITA का course होता है, आपको दो साल में welding मारना सिखाएगा, अगर आप welding मारना सीखना ही चाहते हो, तो आप किसी welder के दुकान पे चले जाओ, पिछले 10 सालों से welding मारना है, उसको जाके बोलो कि मेरे को welding मारने का सीखना है, मैं आपको महीने का कुछ रुपए दूँगा, आपको 10 महीने में master welder नहीं बना दिया, तो जो बोलना सो, हर एक welding मारना आपको सीखा देगा, बस 10 महीने के अंदर, ना आपका time बढ़बाद हो क्योंकि education से ज़्यादा बेटर हमेशा knowledge ही होता है, क्योंकि education copy की दाप से मिलता है, और knowledge अपने experience मिलता है, इसलिए दोस्त हमेशा इस चीज को बोला जाता है, और मैं खुद इस चीज को मानता हूं और बोलता हूं, education is the better than knowledge, education से हमेशा ज़्यादा बढ़िया ग्यान होता है इन सभी चीजों का clear करने का बस एक ही motive है, मैं बस आपको यही चीज clear करना चाहता हूं, कहीं आपके दिमाग में भी तो कचरा नहीं भड़ा हुआ है, क्योंकि बड़ा simple सा बात है, कि बहुत सारे बंदे ऐसे हैं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं, कि पूरे का पूरे दिमाग मे कचरा भर लिए हैं, और कचरा भर के काम करने के लिए चलेंगे, तो अगर दिमाग में कचरा भड़ा हुआ है, तो काम में कचरा नहीं भर दोगे, काम का कचरा नहीं बना दोगे, इसलिए दोस्त अपने दिमाग का कचरा साफ करो, और कचरा साफ करने का मतलब समझते हो, क् कोई काम नहीं आता है जैसे कि हम लोग सुबा सुबा उठके नीउज चैणल देखते है नीज देखते ह। सुबा सुबा उठके नीज पेपर पूरते हैं लेगिन 99 परसेंट का निए तो बिल्कुल नहीं होता है। एक परसेंट चीज उसमें का होता है दोस्ते एक परसेंट के लिए क्या उतना आदा गंटा पना टाइम बरबाद करने जाओगे वैसे ही दोस्त अपने लाइफ के रिकार्डिक, बहुत सारा चीज कचरा बरता आपने लाइफ में एजूकेशन कुछ है, काम कुछ और कर रहे ह हो आपके पास अगर आभी जो भी काम कर रहे हो नहीं है नौलेज तो उसका नौलेज ले लो कि कोई नौलेज के लिए कोई डिग्री डिपलोमा का जरूरत नहीं होता है कोई किताब कॉपी का जरूरत नहीं होता है knowledge आप सीख सकते हो किसी से कूछ सकते हो नहीं तो अगर परना चाहो तो पर भी सकते हो इसलिए दोस्त प्रोपर जिस भी फिल्ड में काम कर रहे हो उस फिल्ड का knowledge होना most important है नहीं तो life के कभी भी success नहीं मिलता है । जो भी आप पाना चाहते हो कभी भी नहीं मिल पाएगा क्योंकि काम को कोई और करोगे to जो पूरी लाइफ शब करते हैं करते रहोगे इसलिए गो dive पर उस फिल्ड का knowledge लो जिस फिल्ड में काम कर रहे हो जिस फिल्ड में करना चाहते हो उसका knowledge पहले से ले लो उसके बाद उस काम को कर वह 100% आपको result मिलेगा तो इसको किलियर करने का बस यही मतलब था कि इंडिया का जो education system बड़ा इधर उदर है इसलिए इसको समझना most important हो ज इसे निकले हुए कुछ बंदे ही education के recording आपके लाइक में बहुत कुछ कर जाते हैं लेकिन बहुत सारे बंदे तो ऐसे हैं जो इधर उदर college से पढ़ाई करते हैं बहुत सारे university से पढ़ाई करते हैं का क्या इसलिए दोस्त हमेशा इसको ध्यान रखो education is the better than knowledge आज के लिए ब